नमस्कार। आज मैं आपको एक ऐसी घटना के बारे में बताऊंगा जो Honour Killing Honour Killing की घटना थी, लेकिन मौके पर पहुंचकर देखने वालों की रूह कांप गई थी। 27 जुलाई 2015 की बात है। थाना मलिहाबाद क्षेत्र में एक बंशीगढ़ी का जंगल है। इस जंगल में, बीच जंगल में एक युवती और एक युवक, दोनों की उम्र लगभग 20-20 साल, उनकी डेड बॉडी बिल्कुल सटाकर एकदम सीधे सीधे जैसे कहते हैं, दोनों की कोई विकृत नहीं, कोई आ, ऐसी नहीं कि इधर उधर फेंकी हुई हो, लाकर दोनों की बॉडी रखी गई थी कहीं और इन्हें मार कर पीट कर दोनों की मृत्यु हो चुकी थी। दोनों के चेहरे बुरी तरह से कुचले हुए थे। सूचना मिली, जो सेट क्राइटेरिया है, जो सेट पैटर्न है या जो सेट एसओपी है, सूचना मिलते ही, चूँकि दो लोगों की सूचना थी, दो लोगों की मृत्यु की सूचना थी, और ये सूचना उस गांव के आ, का जो ग्राम चौकीदार होता है निहाल पासी, इसने थाने आकर दी कि साहब दो लोग वहाँ पर मरे पड़े हैं, दोनों बिल्कुल नौजवान हैं, एक लड़का है एक लड़की है। लड़की के बारे में बताया कि वो सलवार सूट पहने हुए है और लड़के के बारे में बताया कि वो टी शर्ट और पैंट पहने हुए हैं। <clears throat> निहाल पासी की सूचना पर फौरन फौती सूचना दर्ज की गई। फौती हमारे ख्याल से उर्दू या पर्शियन वर्ड है, पुलिस में बहुत इस्तेमाल किया जाता है। फौती का मतलब फौत से है, फौत का मतलब मृत्यु से, डेथ से, यानी दो लोगों की मृत्यु हुई है, ऐसी सूचना, ऐसी एफआईआर दर्ज की गई, जिसमें कंप्लेनेंट था उस गांव का ग्राम चौकीदार। चूँकि उन दोनों को वो भी नहीं पहचानता था, तब तक वहाँ भीड़ लगी थी गांव वालों की, वो भी नहीं पहचानते थे, उन दोनों के बारे में किसी को कोई आइडिया नहीं था, इसलिए सूचना फौती लिखी गई। फ़ौरन मौके पे inspector Malihabad, CO Malihabad, SP rural यानी एसपी देहात का क्षेत्र है, और चूँकि डबल मर्डर की सूचना थी तो मैं भी समय निकाल कर भाग के वहाँ गया मौके पर। मौके पर काफ़ी भीड़ लगी हुई थी, कोई भी इन दोनों डेड बॉडीज़ को पहचान नहीं पा रहा था। खैर, वहाँ पर आगे की जो कार्रवाई होती है उसमें पंचायतनामा भरा गया और पोस्टमार्टम के लिए उन दोनों को लखनऊ केजीएमसी के पास में बने पोस्टमार्टम हाउस में भेज दिया गया। अगले दिन यानी 28 तारीख को पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई, हमारे कार्यालय में आती है, एक थाने पर जाती है और एक कॉपी वो अपने पास रखते हैं।
पोस्टमार्टम देखा गया, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में दोनों की दोनों की मृत्यु वो एंटीमॉर्टम इंजरी की वजह से हुई है और इंजरीज बहुत ज़्यादा लिखी हुई थी। हमारे ख्याल से 25 25 30 30 इंजरीज उसमें लिखी हुई थी। Cause of death due to antemortem injuries. थाने पर जैसे ही पोस्टमार्टम रिपोर्ट पहुँची, उस फौती सूचना को हत्या में तत्काल चेंज किया गया, तरमीम किया गया। तरमीम करना कहते हैं कि धाराओं को जो, जो कोई धारा नहीं थी, फौती इंफॉर्मेशन थी और उसको 302 आईपीसी हत्या की धाराओं में तरमीम कर दिया गया, यानी बदल दिया गया। वहाँ पर तब तक हल्का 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 ये पता लगने लगा था कि दो लोग गायब हैं काफ़ी दिन से, एक लड़का और एक लड़की, वहीं एक पास की गांव से सिगरा मऊ, वो भी थाना मलिहाबाद में पड़ता है, और हो सकता है ये इन्हीं दोनों की लाश हो या इन्हीं दोनों की ये डेड बॉडी हो। दोनों के घर पे पुलिस बताने गई थी, लेकिन वहाँ से सारे लोग भाग गए थे। न तो लड़की के घर में उनके भाई, चचेरे भाई और लड़की के पिता, वो भी नहीं मिले, और न ही लड़के के घर में जो सूरज नाम का था लड़का धानुक, उसके घर में ही कोई मिला। और जो और आसपास के लोग थे सबने उसकी शिनाख्त करने से इनकार कर दिया। पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को लाश सौंपी जाती है और अगर परिजन नहीं है, लावारिस है लाश, तो बहत्तर घंटे तक उसको फ्रीज़र में रखा जाता है। ऐसा प्राविधान है कि बहत्तर घंटे तक लावारिस लाश का कोई अंतिम संस्कार नहीं किया जाएगा, या तो इस बीच में कोई आ जाएगा, वरना फिर ये सरकारी तौर पर इस इन जो भी जिस धर्म की वो डेड बॉडी होगी उसके धार्मिक रीति रिवाज के अनुसार उसका अंतिम संस्कार पुलिस कराएगी, यानी सरकार कराएगी। <clears throat> ऐसा लगा कि दोनों में से किसी की बॉडी लेने कोई नहीं आया। इसी बीच में दो महिलाएं वो आईं और उन्होंने कहा, साहब, एक ने कहा ये मेरी बेटी है और दूसरी ने कहा कि ये मेरी बहन की बेटी है, यानी मृतका की माँ और मृतका की मौसी। उनसे कहा गया ठीक से पहचान लीजिए। उनका साहब मैंने बिल्कुल ठीक से पहचान लिया है, ये हमारी बेटी है और कई काफ़ी दिन से वो गांव से गायब है। और उसने बताया कि किसके साथ गायब है, उसका भी नाम पता बताया गया। खैर कोई नहीं आया तो वो दोनों महिलाएं ही अपनी बेटी की लाश को लेके शमशान घाट तक गईं और शमशान घाट पे रहने वाले जो अंतिम क्रिया या जो जो ये लास्ट राइट्स होते हैं उनमें जो लोग कराते हैं उनसे मिल मिला के उन अपनी बेटी का दाह संस्कार करके अपने घर चले गए। लेकिन पुलिस को पता लग गया कि ये जो पुरुष है वो कौन है और महिला कौन है। बहुत तलाश की गई, कुछ पता नहीं लगा। 27 जुलाई से लेके धीरे धीरे ये चार दिन पाँच दिन हो गए। फिर इनके मोबाइल फ़ोन में कॉल रिकॉर्ड, उस समय बहुत जिसको कहते हैं कि चलन था, मुखबिरों पर बहुत भरोसा नहीं था और मोबाइल फ़ोन या कॉल रिकॉर्ड या मोबाइल लोकेशन पर पुलिस को बहुत भरोसा इसलिए था कि नब्बे फ़ीसदी केसेस इन्हीं कॉल रिकॉर्ड से खुल रहे थे उस ज़माने में, जब उतनी चालाकी नहीं हुई थी कि क्राइम करने के पहले मोबाइल फ़ोन को छोड़ दिया जाए या फिर दूसरे के नाम से बिल्कुल नया सिम और नया सेट लेके क्राइम किया जाए और फिर उसे डिस्पोज ऑफ कर दिया जाए। खैर, वहाँ गांव से लोगों को, सारे लोगों के, लड़की के परिजनों के और लड़के के परिजनों के नंबर मिल गए। नंबर को सुना जाने लगा और धीरे धीरे उनकी लोकेशन मिलने लगी। ये बातचीत से धीरे धीरे अब चीज़ें पता लगने लगी। एक सब इंस्पेक्टर उस गांव में बराबर मुस्तकिल बना रहा कि किस तरह की सूचनाएं वहाँ से मिलती हैं। ये पता लगा कि जो मृतका थी उसका नाम सरोज उर्फ बउआ था, उसके पिता का नाम राम अवतार था, राम औतार पाल। उसका उसकी उम्र करीब 20 वर्ष थी और जो मृतक था वो था सूरज धानुक सन ऑफ शुक्ला धानुक, इसकी उम्र 21 वर्ष थी। सरोज का विवाह उस समय ढाई साल पहले वहीं ककराला गांव के एक मंजेश सन ऑफ मिश्री लाल से हुआ था और उसके आठ माह का एक पुत्र भी था। लेकिन सरोज और सूरज इन दोनों का विवाह से पहले से ही प्रेम संबंध रहा था और विवाह के बाद भी इन दोनों में बराबर बातचीत होना और मिलना जुलना जारी रहा। सूरज वो सरोज से मिलने के लिए सरोज के ससुराल ककराला बराबर किसी न किसी बहाने से जाता था और किसी भी तरीके से बताते हैं, कभी फेरी वाला बन के, कभी कुछ बन के ये उससे <clears throat> मिल आता था और इसी तरह से ये लुका छिपी की बात चलती रही। वो घटना के दो दिन तीन दिन पहले, करीब घटना से पहले करीब वो डेढ़ महीने मायके में रह के ससुराल के लिए निकली।
अपने ससुराल ककलारा ककराला वो पहुँच गई। वहाँ से सूरज भी पीछे पीछे, चूँकि वो मायके में रह रही थी और वहाँ इन लोगों की ज़्यादा नज़दीकी भी थी और वहाँ इनके मिलने के तरीके भी थे, चूँकि एक ही गांव के थे, बाहर के किसी आदमी के आने जाने पर गांव में कम से कम उसका पता लग जाता है और रोक टोक करते हैं लोग। लेकिन चूँकि दोनों गांव के ही थे, इसलिए ये करीब करीब डेढ़ महीने जब तक वो मायके में रही बराबर मिलता रहा। जब वो ससुराल गई, ससुराल से उसको लेने के लिए कोई आया था और पीछे पीछे सूरज भी उसके ससुराल चला गया। <clears throat> अपनी माँ को उसने ये बताया कि मैं दिल्ली जा रहा हूँ नौकरी करने, कुछ पैसा कमा के लाऊंगा, पैसे की दिक्कत है। माँ को लगा कि बेटा हमारा नौकरी करने गया है, लेकिन सूरज नहीं गया था दिल्ली, बल्कि वहीं पास में संडीला और हरदोई के आसपास अपना जो मजदूरी का काम था वो करता था और रात में जहाँ सभी मजदूर एक साथ सोते हैं वहाँ पर वो आराम करता था। सरोज इसी बीच में वहाँ संडीला में एक शीतला माई का मेला लगता है। सरोज ससुराल से तमाम और औरतों के साथ गांव की शीतला माई का मेला देखने गई। वहीं पर इसकी फिर सूरज से मुलाकात हो गई। दोनों मेला खूब घूमे और शाम को वहाँ से सूरज और सरोज दोनों ही अपने घर आए, मतलब महिला के ससुराल में वहाँ आए। पीछे पीछे सूरज भी आ रहा था और थोड़ी देर थोड़ी देर वहाँ पे रहे चुपचाप, पति उसका था नहीं, चुपचाप अपने कपड़े एक बैग में रखे और ये दोनों वहाँ से निकल गए। वहाँ से जाने के बाद शाम को हल्ला हुआ कि सब कहीं चले गए। वहाँ पूछा गया मायके में, वहाँ भी नहीं पहुँचे थे। तो थक हार कर इसके पति, सरोज के पति मंजेश ने मलिहाबाद थाने में एक नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट, जिसे एनसीआर कहते हैं, दर्ज कराई कि इस तरह से वो अचानक घर से चली गई है और ये ये सामान घर का ले गई है। दोनों वहाँ से भाग के लखनऊ आ गए और लखनऊ में वो रहने लगे, जहाँ पर लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी की बहुत ढेर सारी बिना बसी हुई कॉलोनीज़ हैं, वहाँ पर तमाम मज़दूर रहा करते हैं। एक ही बिना बसी हुई, जिसको मतलब जिसमें आवासित लोग नहीं हैं, खाली हैं वो, अभी उनका किसी टेक्निकल ग्राउंड पे उनका आवंटन नहीं हुआ है या निर्जन स्थान पे हैं, लोग नहीं आते हैं, तो वहाँ ये दोनों रहने लगे और अपना मजदूरी करके जीवन यापन करने लगे।
सरोज के पति मंजेश, भाई और दूसरे रिश्तेदार बराबर सरोज को ढूंढते रहे। गांव में उनकी बहुत बदनामी हो रही थी क्योंकि दोनों अलग अलग जाति से। सूरज धानुक जाति का था और सरोज यानी महिला पाल जाति की थी। ये ढूंढते ढूंढते सूरज के घर पहुंचे। सूरज के घर पे ताला लगा था और आसपास के लोगों ने बताया कि सूरज की माँ अपने मैके थावर चली गई है। ये लोग वहाँ से निकले और थावर पहुँचे। थावर में उसने सूरज की माँ से पूछा कि कहाँ है सूरज? सूरज की माँ ने कहा कि वो दिल्ली गया है, कमाने गया है और मुझे नहीं पता कि दिल्ली में वो कहाँ कमाता है। इन लोगों ने उसका मोबाइल नंबर या और कोई संपर्क जिसके यहाँ गया हो वो जानने की कोशिश की, लेकिन सूरज की माँ को कुछ नहीं पता था, इसलिए उसने कुछ भी नहीं बताया। मंजेश मंजेश का चचेरा भाई राकेश, चचेरा चाचा राकेश, ये अपने ककराली अपने ससुराल आए। वहाँ वो सरोज के भाइयों से और उनके रिश्तेदारों से मिले कि इतना दिन हो गया है, इसका पता नहीं लग रहा है, क्या किया जाए, हम भी बहुत बदनाम, बहुत बदनामी हो चुकी है हमारी गांव में। और इधर सरोज के जो घर वाले थे, मतलब लड़की के जो घर वाले थे, वो भी यही शिकायत करते रहे कि बड़ी बदनामी हो गई, इनका पता नहीं लग रहा है कि कहाँ चले गए हैं। वहीं अपने सालों, अपने ससुराल में अपने सालों के साथ रात भर और दिन भर वो अपनी परेशानी बांट रहा था और ये कोशिश कर रहा था कि कुछ भी करो, लेकिन इनका पता लगना बहुत ज़रूरी है, इस बदनामी को कैसे भी ख़त्म करना है, ख़त्म करना है। दूसरे दिन शाम को वो घर पे बातचीत ही कर रहा था, तभी सरोज यानी लड़की का फ़ोन अपने पति यानी मंजेश के फ़ोन पर आया। सरोज ने कहा कि मैं पहुंच रही हूँ दुबग्गा से संडीला और तुम वहीं आ जाओ और मुझे अपने साथ घर पे ले चलो, मुझे बच्चे की बहुत याद आ रही है। इसने कहा अच्छा ठीक है, मैं पूछ के बताता हूँ। इसने ये नहीं बताया हम कहाँ पर हैं। और फिर उसके भाई दिनेश से, दिनेश शुक्ला से उसने ये कहा कि देखो भाई, तिवारी और दिनेश से कहा कि देखो मैं तो अपने घर उसे ले नहीं जाऊँगा, तुम्हारी बहन है, तुम अगर चाहो तो उसने ऐसा ऐसा बताया है, चले जाओ अपनी बहन को ले आओ, हमें कोई आपत्ति नहीं होगी। उसने आने के लिए कहा है और ये भी कहा है कि अब मैं तुम्हारे घर रहूँगी, लेकिन अब मैं किसी कीमत को, किसी कीमत पर उसे घर नहीं ला सकता क्योंकि मेरी पहले ही बहुत बदनामी हो चुकी है।
और वो जो जात बिरादरी का अंतर है वो जीने नहीं दे रहा है और हम सब यही ताना देते हैं कि इसकी बीबी फलां के साथ भाग गई। सरोज के भाइयों ने कहा कि देखो ले, ले तो मैं भी नहीं आऊँगा, यहाँ ले आने का कोई मतलब नहीं है। वो इतने दिन से तुम्हारे यहाँ से भी चली गई, हमारे यहाँ से चली गई, भाग गई है और हम आ, किसी भी कीमत पे आ, उसको वापस नहीं लाएंगे। काफ़ी देर तक कि लोग आपस में मंथन करते रहे। फिर मंजेश, उसका चचेरा चाचा राकेश, सरोज के दोनों भाई, सरोज का एक चचेरा भाई हिन्ना, इन सब लोगों ने कहा कि इस मौके का फ़ायदा उठाइए और अपने सिर पे जो ये बदनामी के दाग लगे हुए हैं इसको इसी मौके पर हम लोग ख़त्म कर लेते हैं। इन्होंने ये डिसाइड किया कि मंजेश आप फ़ोन फ़ोन किया और ये बताया कि ठीक है हम आ रहे हैं और हम तुमको ले चलेंगे। <clears throat> हुआ भी यही, लड़की के पति मंजेश, उनके चचेरे चाचा, लड़की के दोनों भाई, लड़की का एक चचेरा भाई, ये कुल पांच लोग तीन मोटरसाइकिलों से वहाँ से चले। वहाँ से ये पांच लोग चले, मंजेश, चचेरा चाचा राकेश और अंधे की चौकी के पास से होते हुए, जब वहाँ से चले तो अंधे की चौकी से पास होते हुए, कसबंडी कला होते हुए ग्यारह बजे इसे सरोज, इसने जहाँ पे कहा था वहाँ पर इसे मिल गई। सरोज से इसने पूछा कि सूरज कहाँ है? उसने कहा सूरज अभी बस आधे घंटे पहले हमको यहाँ से छोड़ के बालागंज की तरफ गया है। बाकी लोग उसको सरोज को सरोज के साथ यहाँ खड़े रहे और सरोज का चचेरा भाई हिना और उसका पति मंजेश, ये दोनों मोटरसाइकिल से वहाँ से निकल गए बालागंज की तरफ उसको ढूंढने के लिए। बालागंज से थोड़ा पहले ही सूरज मिल गया। इन्होंने सूरज से कहा कि देखो तुम अभी उसको छोड़ के आए हो, मुझे पता लगा है, हम लोग इसीलिए तुमको लेने आए हैं कि आज हम लोग गांव में बैठेंगे, सब लोग हमारे साथ हैं, इसके सब सरोज के भाई लोग भी हैं और मैं भी हूँ, हमारे ये चाचा हैं। हम लोग सब लोग मिल बैठ के और जो तुम्हारी मर्ज़ी हो, जो जो तुम्हारे हिसाब से जो सही है, सही लगता है तुम्हें, वैसा हम लोग फैसला बैठ के कर देंगे। और फिर उसी फैसले के मुताबिक भाई तुम जहाँ रहना चाहो तुम रहो और हमें अगर संबंध विच्छेद करना है तो हम संबंध विच्छेद कर लेंगे, दूसरी शादी कर लेंगे। ऐसा समझा के उसको वहाँ से बालागंज के थोड़ा पहले से जहाँ पर इसको पकड़ा था सरोज को, वहाँ तक ले आए। दोनों का आमना सामना कराया। शंका दोनों को हो रही थी कि मामला कुछ गड़बड़ है, क्योंकि ये दो लोग थे और सामने पांच लोग थे। लेकिन पहले से तय कर रखा था इन लोगों ने कि इस, इनको किसी भी तरह से भनक नहीं लगने देनी है। उन दोनों ने पूछा कि अब कहाँ ले चलना, उनका गांव चलो। भाइयों ने कहा कि हम अपने यहाँ तुमको ले चलेंगे और वहीं पर ये आए हुए हैं, ये रुके हुए हैं दो दिन से, वहीं और चार बड़े बुज़ुर्गों को बुला के और इस बार फाइनल फैसला कर देंगे कि इसमें होना क्या है, जो तुम चाहोगे वही फैसला कर देंगे। चार बुज़ुर्ग बैठ के उस बात को कर लेंगे तो जो हम लोगों को जगह जगह बार बार बदनामी का सामना करना पड़ रहा है वो बदनामी हमारी बंद हो जाएगी। ऐसा कह के वो इसको सरोज को यानी लड़की को उसका पति और उसका भाई ये एक मोटरसाइकिल पर लेके चले गए। इन लोगों ने पहले से कुछ तय कर रखा था कि करना क्या है। ये और उसके बाद पीछे से सूरज को बिठा के उसका सरोज का दूसरा भाई और सरोज के उसके चाचा, चचेरा चाचा मंजेश का, ये तीन तीन लोग इस पे बैठ के और एक अकेली एक दूसरी मोटरसाइकिल पे दो लोग बैठ के ये वहाँ से चल दिए। ये दुबग्गा बाईपास से सीतापुर बाईपास पर आ गए। सीतापुर बाईपास से ये माल रोड की तरफ मुड़े। सरोज पति और भाई की मोटरसाइकिल पर और सूरज सरोज के भाई दिनेश और शिव कुमार के साथ बैठा हुआ था। सीतापुर बाईपास से माल जाने वाली सड़क पर इसे ले गए और जब एकदम सुनसान हो गया तो अचानक दोनों ने अलग अलग, दोनों के बीच की दूरी यानी जो लड़की को साथ में लिए हुए थे उसके पति और भाई, और जो लड़के को साथ में लिए और जो लड़के को साथ में लिए हुए थे वो, इन दोनों में आपस में बातचीत भी हुई। पहले सरोज के साथ जो लोग थे उन्होंने ये बताया कि काफ़ी देर हो गई है, दो मिनट हम लोग नेचर कॉल है, पेशाब कर लें, उसके बाद फिर आगे चलेंगे। गाड़ी को एक पेड़ की आड़ में खड़ा किया और लपक कर सरोज के गले में जो दुपट्टा था उससे मंजेश और इसके भाई दिनेश शुक्ला ने सरोज के भाई ने उसके गले में लगे हुए दुपट्टे को खींच के उसके गले को कस दिया। थोड़ी देर में वो बेहोश हो गई। बेहोश होने के बाद उसके सिर पे बेतहाशा पत्थर से डंडा ढूंढ के ले आए, डंडे से। गाड़ी में जो टूल बॉक्स में जो बड़े रिंच और प्लास थे, उनसे बुरी तरह से उसके चेहरे को, शरीर को क्षतिग्रस्त कर दिया। जब ये इंश्योर कर लिया कि अब इनकी मृत्यु हो चुकी है, इनमें कोई, इसकी मृत्यु हो चुकी है और इसके शरीर में कोई दम नहीं है, वो वहाँ से आगे बढ़े। करीब डेढ़ सौ, दो सौ मीटर आगे जाके वहाँ पर जो सूरज को लेकर खड़े हुए थे तीन लोग, वो भी उससे बातचीत कर रहे थे। इनके आते ही ये उस पर, सूरज पर झपट पड़े। सूरज थोड़ा मुश्किल से काबू में आ रहा था, शरीर से मजबूत था, तो कोई रस्सी उनके पास नहीं थी, वहाँ तो दुपट्टे से इन्होंने कस दिया। तो दो लोगों ने अपनी शर्ट उठा ली, दोनों भाई, पति दोनों भाई और चचेरे भाई ने दुपट्टे से गला कसकर बेहोश कर दिया और उसे डंडों से और लाठियों से इनसे सबसे मारने पीटने लगे। <clears throat> बुरी तरह से मारने के बाद इस बीच में न कोई गाड़ी आई न कोई व्यक्ति आया। करीब करीब रात के बारह बज रहे थे। उसके बाद फिर दोनों पीछे जाकर और उसके पास जाकर बार बार उन्होंने ये जानने की कोशिश की कि इनमें कोई जान तो नहीं बची है। जब ये इंश्योर कर लिया कि दोनों की मृत्यु हो गई है, तो फिर उन्होंने कहा कि अलग अलग इनको रखना ठीक नहीं है, ये साथ जिएंगे साथ मरेंगे वाले हैं। ये बहुत देर से कह रहे थे कि हम साथ जिएंगे साथ मरेंगे, तो जी भी साथ लिए और साथ ही मर भी गए। इनको एक साथ रखना ज़रूरी है। एक जगह वहाँ पर उन्होंने खरपतवार के बीच में थोड़ी सी साफ़ की और उसको घसीटते हुए सूरज को सरोज की बॉडी के पास तक ले आए और दोनों को ठीक अगल बगल में लिटा के और फिर वहाँ से ये लोग मोटरसाइकिलों से गए। सबके शरीर में खून लगा हुआ था। आगे जाके इन्होंने अपने वो खून से सने हुए कपड़े फेंक दिए और जिस शर्ट से इन लोगों ने गला उसका कसा था वो शर्ट भी वहीं छूट गई। क्योंकि इस तरह के अननोन केसेस में यही सब छोटे छोटे एविडेंस हैं जो ट्रायल में प्रोसिक्यूशन को यानी पुलिस को मजबूती प्रदान करते हैं। आप जानते हैं कि इस तरह में जब Honour Killing होती है तो कोई गवाही देने को तैयार नहीं होता, चाहे लड़की वाला हो चाहे लड़के वाला हो, दोनों ही डिसोन करते हैं अपने अपनी लोगों को। फिर ये वहाँ गए, वहाँ से इन्होंने ये नहाए धोए रात में ही और सवेरे ही अब सारे लोग अपने अपने घरों से फरार हो गए। इसीलिए इनमें से कोई भी, इनके परिवार से कोई भी इनको पहचानने के लिए नहीं आ रहा था और इनको ये लग रहा था कि अगर पहचान में नहीं आएगी बॉडी तो हम लोग साफ-साफ बच जाएंगे। लेकिन सर्विलांस से एक एक कॉल, उनकी डिटेल, उनका मूवमेंट, कहाँ पर कितनी देर रुके, बॉडी जहाँ पर मिली वहाँ कौन पहले पहुँचा, कौन बाद में पहुँचा, कहाँ पर इनका मारा जाना प्रतीत होता है और फिर कहाँ से घसीट के दोनों को एक साथ लाया जाना प्रतीत होता है। इन सब को मिला के और फिर पाँच अगस्त को इन सब को मिला के, लेकिन इनमें से कोई तब तक मिला नहीं था। पाँच अगस्त 2015 को जब दिनेश और शिव कुमार की गिरफ्तारी हुई तो जो सर्विलांस के माध्यम से जो मिसिंग कड़ियाँ थीं इसमें, उनको दुरुस्त किया गया और ये पूरी जो बात मैंने कैसे कैसे इन लोगों ने किया था, ये पूरी बात पता लगी। इसके पहले जब सी डी आर के मिलान से, डाटा के बहुत ढेर सारे डाटा के एनालिसिस से ये तो पता लग गया कि ये Honour Killing है। ये भी पता लग गया कि इस किलिंग में दोनों के परिवार के लोग शामिल हैं, मौके पर हैं, लेकिन ये कैसे हुआ होगा, क्या हुआ होगा, इसमें तमाम डिस्क्रिपेंसीज थीं, तमाम ऐसी कड़ियाँ थीं जिसको हम लोग एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे। उन सारी कड़ियों को इन दोनों की गिरफ्तारी के बाद एक्सप्लेन किया। मैंने आपको पहले ही बताया कि Honour Killing में सब आ, सब अपनों ने ही मारा, बोलने को तैयार नहीं था कोई, बॉडी ले जाने को तैयार नहीं था कोई। माँ बेचारी माँ ही थी, वो किसी तरह से ले गई और किसी तरह से उसने उसका अंतिम संस्कार किया। तो Honour Killing की घटनाओं में जब लोग अपनों को डिसोन करते हैं तो पुलिस के लिए सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है। ये तो अच्छा था कि ये मुकदमा गांव के एक चौकीदार, हालांकि वो भी उसी गांव का था, गांव के चौकीदार से लिखवाया गया था, गवाही देने को कोई तैयार नहीं था। फॉरेंसिक एविडेंस जितनी थी उसी को इकट्ठा करके और फिर कई बहुत ही लंबी विवेचना के बाद इसमें चार्जशीट सबमिट की गई। मैं बहुत स्पष्ट नहीं बता पाऊँगा कि पाँच साल पहले की इस घटना में ट्रायल में क्या हुआ या फिर ये केस अभी तक ट्रायल में आया भी कि नहीं आया। जो मुलजिम पकड़े गए थे, बाकी भी बाद में पकड़े गए, जो पकड़े गए थे, क्या वो अभी तक जेल में हैं कि उनकी ज़मानत हो गई है, ये बहुत इसकी जानकारी नहीं है। लेकिन चूंकि हम सारे लोग, सारे अधिकारी उस समय मौके पर गए थे और इतनी विभत्स तरीके से लड़का लड़की को मारा गया और पता न लगना इसका, एक ही गांव का होने के बावजूद ये पता न लगना, न लड़की वाले कुछ बोलने को तैयार, न लड़के वाले कुछ बोलने को तैयार। तो ये स्थिति किसी भी ऐसी हत्या में जो Honour Killing, जो अपने आप को सामाजिक रूप से अपनी बदनामी को छिपाने के लिए या अपने जो समाज के नियम कानून बने हैं उनको उनको फॉलो न करने पर जो ये दंड लोग देते हैं, जो मतलब शुद्ध क्राइम की श्रेणी में है, लेकिन उसको सामाजिक तौर पे उसको स्वीकार करते हैं, जिसके कारण ये अदालतों में इनकी गवाहियाँ नहीं होती हैं और नब्बे फ़ीसदी केसेस इस तरह के छूट जाते हैं। केवल और केवल वही केसेस जो कंटेस्टेड होते हैं, जिनमें दोनों में से किसी एक परिवार जिनका नुकसान हुआ है, वो अदालतों में लड़ता है, गवाही देता है, परसू करता है, वकील अच्छा करता है, सिर्फ वही शायद उसको अंजाम तक पहुंचा पाएँ। लेकिन Honour Killing के मामले में ज़्यादातर केसेस कोर्ट तक पहुंचते ही दम तोड़ देते हैं। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।